Hlw Guys, तो आपके अपने YouTube channel VIP STUDY IQ में एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसा कि हम आपको दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा चुके हैं, तो उसमें स्लेव डायनेस्टी को हमने अच्छे से पढ़ा था। तो स्लेव डायनेस्टी में एक शासक हुआ करता था जिसका नाम था गयासुद्दीन Balban. उसके बारे में तो हम पढ़ चुके हैं। तो उसने एक थ्योरी दी थी, kingship theory. तो आज हम उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये पार्ट रह गया था तो मैंने सोचा kingship theory पे भी कुछ बनाया जाए, तो आज हम उसी को लेके आए हैं। तो बिना देरी किए हुए अच्छे से इसको कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हमने आपको दिल्ली सल्तनत में पढ़ाया था इल्तुतमिश के बारे में, तो इल्तुतमिश ने तुर्क चहलगान वो बनाया था एक ग्रुप जिसमें 40 लॉयल सरदार हुआ करते थे। तो उनमें एक गयासुद्दीन Balban भी था, ठीक है। तो ये गयासुद्दीन Balban जो था ये इल्तुतमिश का गुलाम हुआ करता था, ठीक है। तो इसने जो अपनी जो शक्ति का जो विस्तार किया था वो नसरुद्दीन महमूद शाह के शासन में किया था, जो कि इल्तुतमिश का पुत्र हुआ करता था, ठीक है। तो एक पद बनाया था बैरम शाह ने जिसका नाम था नयाब ए मामलिकत, और उस पर गयासुद्दीन Balban बैठा था। तो ये जो पोस्ट थी ये मतलब सुल्तान के बाद दूसरी सबसे पावरफुल हुआ करती थी, ठीक है। ये नसरुद्दीन शाह के समय बैठा था। इसने अपनी जो शक्तियों का विस्तार जो किया था, पावर जो बढ़ाई थी, वो नसरुद्दीन शाह के समय ही बनाई थी। और जो नसरुद्दीन जो शाह था वो उसको दरवेश किंग भी कहा जाता था, क्योंकि उसकी हैबिट की वजह से। ये मतलब बहुत सीधा शासक हुआ करता था नसरुद्दीन महमूद शाह, जो ज़्यादातर टाइम प्रार्थना करता रहता था, यानी कि प्रेयर करता रहता था और कुरान की कॉपियाँ बनाता रहता था, ठीक है। और ये एक नॉमिनल सुल्तान था एक तरीके से, और जो इसकी पावर थी वो सारी Balban के पास होती थी। नसरुद्दीन महमूद शाह जो था उसने 1246 से 1266 तक शासन किया था, और 1266 में ये Balban जो होता है उसको मरवा देता है, उसका मर्डर करवा देता है, ठीक है। और Balban जो होता है वो किसका सदस्य था? तुर्क चहलगान, जो इल्तुतमिश ने बनाया था, ठीक है। और उसमें बचे उन-, उनतालीस सरदार, तो वो भी कहने लगे कि तुम कैसे शासक बन सकते हो, तो ऐसे तो हम भी शासक बन सकते हैं क्योंकि हम भी तुर्क चहलगान के सदस्य हैं। तो इसलिए जो Balban होता है सुल्तान बन जाता है और इस सिस्टम को ही ख़त्म कर देता है, यानी कि तुर्क चहलगान को ही ख़त्म कर देता है, और अपने आप को एक तरीके से सुल्तान बताने के लिए kingship theory लाता है। तो kingship theory को समझाते हुए वो ये कहता है, मतलब खुद को जिल ए इलाही कहता है, यानी कि इमेज ऑफ गॉड बताता है, और नियामत ए खुदाई यानी कि रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड बताता है। तो ये कहता है कि इसलिए जो सुल्तान है उसकी आज्ञा की अवहेलना नहीं करनी चाहिए। तो हम kingship theory में आपको पहली बात बता चुके हैं। तो इसने एक ट्रेडिशन चालू किया था सिजदा और पैबोस। जो सिजदा थी उसका मतलब होता था कि कोई भी व्यक्ति जब भी दरबार में आएगा तो सबसे पहले वह सुल्तान के चरणों को प्रणाम करेगा, फिर उसके बाद सुल्तान के चरणों को चूमेगा। मतलब खुद को सुल्तान बना बताने के लिए इसने ऐसा ऐसा किया था, ठीक है। और इसने एक त्यौहार भी चालू किया था जिसको हम नवरोज़ कहते हैं, जो कि मतलब न्यू ईयर से पहले आता है। ये खुद को अफरसियाब क्लैन का बताता था, यानी कि एक इमेजनरी क्लान क्लैन था जो कि एक बहुत ज़्यादा पावरफुल था, बहादुर था, तो उसका ये खुद को बताता था, मतलब अपना स्टेटस बढ़ाने के लिए। और इसने नाकीब ए निकावा का प्रयोग किया था, यानी कि एक अलर्ट साउंड हुआ करती थी, जैसे कोई राजा आता था तो ये बजता है कि राजा पधार रहे हैं, ये वही था। नाकीब ए निकावा का प्रयोग किया था गयासुद्दीन बलबन ने। और इसने अपने कोर्ट में शराब का प्रयोग कर बंद कर दिया और ख़ुद ने भी शराब छोड़ दी थी। और इस पर भी बैन लगा दिया कि कोई भी दरबार में हंसेगा नहीं। तो एक बार क्या होता है, बारह सौ छियासी में मंगोल आक्रमण करते हैं under the leadership of Timur, मतलब तैमूर के नेतृत्व में, ठीक है। तो जो उसमें बलबन का बेटा होता है जिसका नाम होता है शहजाद मोहम्मद, वो मर जाता है, ठीक है। और बलबन जो होता था वो बूढ़ा भी हो चुका था उस समय। तो ये खबर जो है जब बलबन को कोर्ट में पता चलती है तो वह यहाँ पर कोई प्रतिक्रिया नहीं जताता, मतलब कोर्ट में कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाता, ना रोता ना कोई, मतलब बिल्कुल जैसा होता वैसा ही रहता है। तब फिर वो कोर्ट से बाहर आता है, तब वो बहुत ज़्यादा रोता है, मतलब वो बहुत ज़्यादा उसका दिल टूट जाता है, ठीक। बलबन के बारे में एक बात और इम्पोर्टेंट है, ऐसा कहा जाता है कि जो बलबन था उसने अपने साम्राज्य की ना तो एक इंच ज़मीन हारी थी और ना ही एक इंच ज़मीन जीती थी। और बारह सौ सतासी में बलबन जो है मर जाता है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए और आपकी कमेंट का जल्द से जल्द रिप्लाई किया जाएगा। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।